श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, श्री निजानंद स्वामी की, श्री प्राणनाथ प्यारे की।
दोनों तरफो मोहल के आगू जित दड़खत सो क्यों छोड़े कदम सुपने जाके अशला कनिशवत।
जाके असल हक निशवत। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। रंग भवन ये पुष्पराग गिरी के संदर्भ का प्रसंग चल रहा है, तो उसमें ये कहा कि यमुना जी जैसे ऊपर, अभी यमुना जी के प्रवाह की बात कहेंगे कि यहाँ पुखराज गिरी के दोनों तरफ ऊंचे ऊंचे वृक्ष और बीच में भवन, इसकी बात आई। अब आगे कहते हैं दो किनारे गुरज दोए बीच सोले चादरे उतरता। अब सोलह चादर, सोलह धाराएं कहाँ से निकलती है? अधबीच के कुंड में गिरती है। पोखराजी ताल से ऊपर से जल आगे प्रवाहित होता है और वहाँ से सोलह धाराओं में होकर के नीचे गिरता है। तो जहाँ से ये सोलह धाराएं गिरती है उससे ऊपर छत में दोनों, छत में दोनों तरफ दो बुर्ज है, दो किनारे गुर्ज दो, ये दोनों किनारे में दो बुर्ज हैं और उन दोनों के बीच में से सोलह धाराओं में से होकर के यमुना जी प्रवाहित होती है। सो क्यों राय हक कदम बिना जाके असल हक निश्वत है। तो ब्रह्मात्माएं अक्षरातीत धामधनी के साथ में इन दृश्यों को देखती हैं तो वो उनके चरणों को कैसे भूल सकती है। ऊपर चादरों मोहल जो बीच बड़े दहलान देखत। अब जहाँ से ये जल धाराएं नीचे गिरती है उसके ऊपर भी ना वो महल है, बीच बड़े दहलान देखत। और ये धाराएं नीचे गिरती है तो काफ़ी लंबा अंतराल है, तो उस बीच में तो वहाँ विभिन्न दहलान वगैरह हैं अलग अलग मंजिलों में। दो तरफों कदम सुख ले वही जाकी असल कनिष्वत। तो ये धारा के दोनों तरफ बड़े बड़े दहलान हैं, तो इनका सुख ब्रह्मात्माएं लेती है।
तो ऐसी ब्रह्मात्माएं अक्षरातीत धामधनी के कदमों को कैसे भूल सकती है। अध बीच के कुंड जो जीत चादरों जल गिरत, अध बीच का कुंड जिसमें सोलह धाराओं से जल उसमें गिरता है। रुए छोड़े न कदम सुपने जाके असल हक निस्वत। इन दृश्यों को देखने वाले ब्रह्मात्माएं पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के श्री चरणों को कैसे भूल सकती है। तले ताल बन बंगले जल चक्रावज्यों चलत। अब तले ताल, ताल के नीचे, अब वो नीचे का ताल भी कह सकते हैं और ऊपर के ताल से नीचे का भाग वो भी बोल सकते हैं। तो वहाँ जल कैसे चक्रीय गति से चलता है, तो उसमें जैसे सीधा चलना, ऐसे सीधा उसको तो क्रॉसिंग का वो करेंगे, लेकिन अब वहाँ ऐसे घूम करके भी वो वृत्ताकार में भी ऐसी नहरें हैं, तो इस प्रकार से भी वो जल चलता है। रुए सुपने कदनम छोड़ई जाके असल हक निस्वत। तो इन दृश्यों को देखने वाले ब्रह्मात्माएं इस स्वप्न जगत को देख करके पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के चरणों को कैसे भूल पाएगी। कई फुवारे मुख जानवरों जल तीर ज्यों छूटत। अब वहाँ जो जो फव्वारे हैं, फाउंटेन वगैरह हैं, तो उसमें कैसे वो जानवरों के मुंह की जैसी आकृति, उसमें से वो पानी निकल रहा हो, तो ऐसे ऐसी आकृति के वो फव्वारे हैं। और वो जल तीर ज्यों छूटता, तो पूरे तीर की भांति, तीर जैसे तीव्र गति से निकलता है ना। अब उस समय तो तीर का प्रचलन था, अभी बोलते तो हो सकता है बुलेट की तरह से बोलते, तो ये तीव्र गति से वो जल निकल रहा है। कहने का तात्पर्य या तीर से या बुलेट से मतलब नहीं है, ये तीव्र गति से निकल रहा है पूरी स्पीड में। क्यों भूले इन सुख कदम के जाके जाके असल हक निस्वत। ये सब सुख हैं श्री राज्य के चरणों के सुख हैं। श्री राज्य सब जगह ले जाते हैं ब्रह्मात्माओं को दिखाने के लिए, तो ऐसी ब्रह्मात्मा उनके कदमों को कैसे भूल सकती है। ये जंजीरें जल की अद्भुत शोभा लेवत। अब ये जो जल के जंजीरें जैसी दिखाई देती है, सांकल इस तरह से एक दूसरे से जुड़ी हुई हो ना कड़ी, तो उसमें क्या है कि कई स्थानों में तो ऐसा है कि वो फव्वारे तो एक दूसरे से टकराते भी हैं और वहाँ से पानी बीच में गिरता है चारों तरफ के फव्वारों से। तो फव्वारों में भी दोनों तरफ के ऐसे वो भी आगे जुड़ जाते हैं, तो वहाँ ऐसा लगता है कि जल न वो सांकल की तरह से तो वो तो बिल्कुल ही बीच में परमधाम में तो जैसा राज्य चाहेंगे उस प्रकार से होगा ना, तो बिल्कुल बीच में साथ में जुड़ते हैं तो फिर वो पानी उस तरह से नीचे उतरता है। तो इस तरह से ना वो ये यमुना जी का जल फव्वारों से वो जंजीर की तरह से दिखाई देता है, वो बात कह रहे हैं। अद्भुत शोभा लेवत, ये एक प्रकार से अद्भुत शोभा भी है। क्यों छोड़े एक कदम मोमिन जाके असलह कनिष्वत। तो ब्रह्मात्माएं श्री राज्य के चरणों में रह करके इन सारे दृश्यों को देखती है तो उन चरणों को कैसे छोड़ सकती। अब ये जंजीर के जैसा, तो जंजीर के जैसा ना वो जल का तो नीचे बहने वाले प्रवाह में भी दिखाई देता है, क्योंकि ऐसे प्रवाह बहता है तो जल ना इस तरह से ऐसे ऐसे जैसे जंजीरें होती है तो उस तरह से ऐसे सिमट करके भी तो जल प्रवाहित होता है। ये जल का बहने का एक वो है, अपना स्वभाव है। उलंग जात कई चेहे बच्चे जल साम सामी जात आवत। अब एक फव्वारा इधर से उठता है तो वो ऐसे घूम करके ऊपर से वो, वो ऐसे आर्च बना करके दूर जा करके गिरता है। तो बीच में कई नहरें इधर से आने वाली इधर से जाने वाली ऐसी नहरें बीच में उसको लांग करके जाता है। तो उसके बाद ये कह रहे हैं, उल्लंघ जात कई चेहे बच्चों जल साम सामे आ, जात आवत, जल ऐसे सामने आ, आना जाना जलों का बना रहता है, उसको सबको उल्लंघ करके तो वो फव्वारा दूर जा कर के पहुंचता है। तो इत कदम सुख मोमिन ले वही जाके असल हक निस्वत। श्री राज्य के साथ साथ में ब्रह्मात्मा ये सारा सुख लेती हो तो वो उनके चरणों को माया में रह करके कैसे बोल सकती है। जल आवे जाए ऊपर से तले हा कहा दी रुए खेलत। केवल ये जैसे ऊपर से फुहारा चलता हो और नीचे केवल जल का ही आना जाना हो ऐसा नहीं है। श्री राज्य श्यामा जी भी ब्रह्मात्माओं को लेकर के वहाँ टहलते हैं, तो वहाँ विचरण करते हैं। तो ये सुख क्यों छूटे कदम के जाके असल हक निस्वत। तो ब्रह्मात्मा ऐसे आनंद को ले रही हो तो इन सुखों को कैसे छोड़ सकती है माया में आकर के, इसलिए उनको याद करते रहना चाहिए। गिर दबाए बड़े द्वार मेहरावी ए मोल शोभा लेवत। तो वहाँ जो बड़े बड़े महल हैं तो उनमें द्वार चारों तरफ बड़े बड़े द्वार हैं, जैसे बड़े बड़े महल हैं उसी प्रकार से बड़े बड़े द्वार भी हैं।
और उनके उसके उन उन उनका कमान मेहराब। तो इस प्रकार वो महलों की शोभा बढ़ाने वाले ऐसे कमान है, द्वार है। इत खेले रूहे कदम तले, श्री राज्य के चरणों में रह कर कहने का तात्पर्य श्री राज्य के साथ साथ में ब्रह्मात्माएं वहाँ खेलने का आनंद लेती है, जाके असल हक निस्वत, जिनका संबंध पूर्ण ब्रह्म से है। इत ताल तले बन छाया मिने, रूहे बीच बगीचो मलपत। अब यहाँ ये ऊपर जो ये तो महल के ताल की बात आ रही है, उसके नीचे अब चारों तरफ बगीचे हैं और नीचे भी बेसमेंट में भी, तो वहाँ जो नहरें बहती है तो यमुना जी की, तो उसके दोनों तरफ वो बगीचे वगैरह हैं। तो वहाँ वृक्षों के छाया में भी ब्रह्मात्माएं, मलपत का तात्पर्य है तो झूमती है, तो श्री राज्य के साथ में आनंद से वो टहलती है, आनंद से विचरण करती है, तो वो झूमती हुई चलती है। तो ऐसे आनंद आता है, जैसे किसी को कुछ सुन करके आनंद आता है तो वैसे वो झूमने लग जाता है। तो इस प्रकार से ये आ, मलपत का तात्पर्य वो झूमती है इस प्रकार से। तो ये सुपने कदमन छोड़ई जाके असल हक निस्वत। तो जिनका पूर्ण ब्रह्म से ऐसा संबंध हो, वो ब्रह्मात्मा उनके चरणों को कैसे छोड़ सकती है। मलपतियाँ आता है ना, झलकतियाँ रे, हम्म, मलपतियाँ, तो ये झूमने वाली आत्माएं। केती चक्रावशे बाहर जो तले चबूतरे निकस निकसत। अब ये केती चक्राव से बाहर कितना जल है, इस तरह से जो नीचे नीचे नहरें ऐसे चलती है, उससे बाहर फिर वो चबूतरे से नीचे से होकर के यमुना जी का जल प्रवाहित होता है। तो उसके उस चबूतरे को ढपा हुआ चबूतरा अथवा तो, तो वो, वो चबूतरा कैसे, चबूतरा तो है किंतु ओपन में नहीं है, तो वो भवन के नीचे चबूतरा है, इसलिए उसको ढका हुआ चबूतरा ऐसा कह दिया, तो अप्रकट चबूतरा। तो वहाँ से यमुना जी प्रवाहित होकर के बाहर निकलती हैं। रोहे खेले तले कदम के जाके असल हक निस्वत। ब्रह्मात्माएं वहाँ का भी आनंद लेती है श्री राज्य के साथ में, तो उनके चरणों को भूल नहीं सकती।
जोए चबूतरे कुंड पर ऊपर बन झूमत। अब वहाँ से जो अप्रकट चबूतरा से यमुना जी प्रवाहित होती है तो आगे जाकर के अब भवन से बाहर निकलती है, तो फिर वो मूल कुंड में प्रवेश करती है। तो मूल कुंड केवल कुंड ही नहीं है, कुंड का ऊपरी भाग है वो बड़ा चबूतरा है, तो वहाँ दोनों तरफ रेलिंग लगी हुई है और उसके अब यमुना जी का प्रवाह तो आए आगे बहेगा और दोनों तरफ वृक्षों की पंक्तियाँ हैं, तो वृक्षों की शाखाएं ऐसे चबूतरे के ऊपर तक आई हुई है, कुंड तक। तो वो वृक्षों की शाखाएं ऐसे वृक्ष झूम रहे हों ऐसा होता है, थोड़ा थोड़ी हवा चलती हो तो वृक्ष भी झूमते हैं। और श्री राज जी वहाँ पर जाते हों श्यामा जी और ब्रह्मात्माओं को लेकर के, तो वृक्षों को भी आनंद होता है, तो उस आनंद में भी वो झूमने लग जाते हैं। तो ब्रह्मात्माएं एक कदम सुख मोमिन लेवई जाके असलह का निस्वत। श्री राज्य के चरणों में रह करके ये सुख प्राप्त करने वाले ब्रह्मात्माएं उन चरणों को नहीं छोड़ सकती है। जमुना जल ढांपी चली ए बैठक शोभा अतंत। अब मूल कुंड से नीचे उतर करके यमुना जी का प्रवाह आगे बहता है, तो आगे कैसा है कि वहाँ पर दोनों किनारे हैं यमुना जी के, वहाँ से स्तंभ खड़े हैं और वो चबूतरे ये किनार को भी ढक करके ऊपर छत है, वो पुल की तरह से लगता है। तो इस तरह से यमुना जी ढक ढक करके आगे बढ़ते हुए ये बैठक शोभा अतंत। तो वहाँ पर ना तो ये पिलर खड़े हैं यमुना जी के किनारे में, वो बैठने के बैठने का स्थान बड़ा सुंदर है। यमुना जी की तरफ रेलिंग लगी हुई है, इधर चब चबूतरे में बीच में ये उसका ये स्तंभ है, तो वहाँ पूरा वहाँ पर ये यमुना जी के किनारे में चबूतरा है बैठने का। तो वहाँ पर श्री जी श्यामा जी और ब्रह्मात्माओं को लेकर के बैठते हैं, बैठक बड़ी सुंदर है। तो उसका यहाँ पर बात करते हैं। ए सुपने कदम न छोड़ई जाके असल हक निश्वत। श्री राज्य के साथ में इन लीलाओं में सम्मिलित होने वाली ब्रह्मात्माएं उनके चरणों को छोड़ नहीं सकती। दो किनारे ढांपिल आगो जल जोए खुलत। इस प्रकार से दोनों किनारे किनारे से स्तंभ लग करके ऊपर छत और यमुना जी ऐसे ढकी हुई आगे बहती है और आगे जा कर के फिर तो वो वो, वो छत जहाँ तक जहाँ तक रहता है वहाँ से आगे फिर यमुना जी का प्रवाह खुला मिलता है।
तो ब्रह्मात्माएं वहाँ भी सुख लेती है। तो वहाँ से वो आगे बढ़ कर के प्रवाह बहता है, तो वहाँ पर यमुना जी के किनारे में देहरी है। कितने कितने देहरी हैं दोनों तरफ? शायद दस दस देहरी ऐसा है। एक मोहल एक चबूतरा। अब ये वहाँ जाकर के मोड़, जब दक्षिण की ओर यमुना जी का प्रवाह मुड़ता है तो वहाँ से फिर एक महल एक चबूतरा। तो वहाँ देहरी क्या, वो अब ये इधर छोटे महल थे तो देहरी कह दिया, तो उधर है वो थोड़े बड़े महल है। तो वो अब वो पुल तक ये स्थिति है। तो जाए जो ये पुल तले मिलत, तो पुल तक के ये ये स्थिति है। तो वहाँ तक ये महल हैं, बड़े बड़े हैं, इसलिए वो देहरी है, वो वो बड़ी देहरी है। अब रुए एक कदम क्यों छोड़े जाके असल हक निश्वत, तो ब्रह्मात्मा इन चरणों कमल को छोड़ नहीं सकती है। श्री राज्य के उनके साथ में इन सुखों का अनुभव करती हो तो। इत थे जो मरो रशीदी चली, इस मोड़ से अब यमुना जी का प्रवाह न मुड़ करके आगे बढ़ता है। अरस आगो शोभा शरत, अब ये दोबारा वर्णन किया हाँ उसको, तो ऐसा नहीं कि ये पहले एक मौल एक चबूतरा मोड़ से पहले की बात नहीं है, मोड़ के बाद की बात थी, किंतु अब ये कहते हैं यहाँ से यमुना जी का प्रवाह बहते बहते रंगभवन से भी आगे तक पहुंचता है, ये बात बताना चाह रहा है, इसलिए इसको दोबारा कहा। तो अरस आगु शोभा धरत, तो रंगभवन और दूसरे तरफ अक्षरधाम, तो दोनों के बीच में से उनकी शोभा बढ़ाती हुई यमुना जी आगे बढ़ती है। तो इन दृश्यों को देखने वाली ब्रह्मात्माएं रुए क्यों छोड़े इन कदम को, जाके असलह कनिष्वत, तो अक्षरातीत धामधनी के चरण कमलों को नहीं छोड़ सकती। दो पुल के बीच में बड़ी सातों घाटों से फतह। अब दो पुल के बीच में सात घाट हैं, बड़े बड़े सात घाट हैं, तो उनकी महिमा भी बहुत बड़ी है। तो इसको अलग ही प्रकार से वर्णन किया है दोनों तरफ के घाटों का और वनों का। रुए खेले इत कदमों तले जाके असल कनिष्वत, तो श्री राज श्यामा जी के साथ में खेलने वाली ब्रह्मात्माएं श्री राज्य के चरणों को माया में कैसे भूल सकती है। नूर और नूर तजल्ला अरस साम सामी झलकत। अब यहाँ ये सातों घाट यमुना जी के किनारे पर हैं और थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो तो दोनों तरफ, एक तरफ नूर कहने से ये अक्षरधाम की बात कर रहे हैं और दूसरे तरफ नूर तजल्ला कहने से रंग महल की बात कर रहे हैं, रंग भवन की। तो ये दोनों भवन हैं आमने सामने, बड़े सुंदर शोभा धारण करते हैं।
तो इस शोभा को देखने वाली ब्रह्म आत्माएं ये रूहें कदम न भूले सुपने जाके असलहक निस्वत, वो इस स्वप्न में भी उन चरणों को भूलती नहीं है। दो दरबार की रोशनी अमर नूर भर भरत, दोनों दरबार रंगभवन, अब रंगभवन कोई परमधाम कहा है, वैसे तो परमधाम में तो सब कुछ आ जाता है, फिर भी अभी यहाँ श्री राज्य का भवन है तो वो उसको वो रंगभवन, और दूसरे तरफ दूसरी तरफ अक्षरधाम, तो दोनों दरबार, दोनों दरबार का प्रकाश है अमर नूर भरत, उसका प्रकाश पूरा पूरा आकाश में छा जाता है। तो श्री राज्य के साथ में ब्रह्मा आत्मा उस प्रकाश को भी देखती है। तो ऐसी ब्रह्मात्माएं रूहें कदम न भूले सुपने जाके असलह कनेश्वत, वो इस स्वप्न में भी उन चरणों को भूलती नहीं है। अरस जीमी नूर अपार है, इस प्रकार परमधाम की भूमि का कोई पारावार नहीं है। ये तो संक्षेप में चारों तरफ का वर्णन किया कि ये समझाना चाहा इन प्रकरणों में। आगे भी ये असली संबंध की बात कहते हैं, असल हक निस्वत, वो ये आगे का प्रकरण भी आएगा। तो ये चारों तरफ का दृश्य ये बता रहे हैं, देखो इन लीलाओं का अनुभव करने वाली ब्रह्मात्माएं श्री राज्य के चरणों को माया में कैसे भूल सकती है, ये कहना चाह रहे हैं। तो इसलिए ये कहते हैं अरस जीमी नूर अपार है, इत के बा, वासी बड़े बखत। तो यहाँ के वासी, यहाँ के रहने वाले हैं, उनका बड़ा बखत कहने का तात्पर्य क्या है, अब इसको आ, उनका अच्छा समय है। अब अच्छा समय भी क्या कहें, इसके लिए ये कहना पड़ेगा उनका इतना बड़ा भाग्य है, ऐसी परमात्माएं उनको अक्षरातीत धामधनी दुनिया दिखा रहे हैं, तो उनको ये इस अवसर में दुनिया को जिसलिए दिखा रहे हैं उतना देखना चाहिए, बाकी श्री राज्य को भूलना नहीं चाहिए। ये कहने के लिए ये बखत की बात कही है। महामत रूहें हक जाता है जाके हक कदमों निस्बत। महामती कहते हैं ये सब आत्माएं हैं पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के अंगना है, उनका संबंध पूर्ण ब्रह्म परमात्मा से है, नित्य है, इसलिए वे इन संबंधों को कभी भी भूल नहीं सकती, उनके चरणों को भूल नहीं सकती। अभी के प्रसंग को यहीं रखते हैं। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
जाकी हक कदमो निशवत,
जाके आक कदमों निसवत,
अरश नूर अपार है।
अरस जिमी नूर अपार है।
हित के बासी बड़े बखत।
पिता के वासी बड़े वखत।
महामत रूहे हक जात है।
महामत रूहे हक जात है।
जाकिए हक कदमो निशवत।
जाके अक कदमों निसवत।
जाकिए हक कदमो निशवत।
जाके अक कदमों निशवत।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल के, श्री सदगुरु महाराज के, श्री प्राणनाथ प्यारे के, shri5 navtanpuridham के, जगत गुरु आचार्य श्री 108 Krishnamani ji Maharaj की।